हेलो दोस्तों, मैं संजय कुमार गुप्ता। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपको कौन सा Water Pump लेना चाहिए जो आपके घर के लिए Suitable हो। दोस्तों देखिए, अगर आप मेरा ये वीडियो लास्ट तक देख लीजिएगा तो आपको यूट्यूब पर कोई दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और जिन दोस्तों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो भी मैं नया वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूंगा वो वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। घर के लिए जो Water Pump खरीदा जाता है वो क्वार्टर एचपी, हाफ एचपी या फिर एक एचपी तक का ही लोग Water Pump अपने घर के लिए खरीदते हैं। अब सवाल ये उठता है कि Water Pump कितने एचपी का खरीदा जाए, क्वार्टर एचपी का, हाफ एचपी का या फिर एक एचपी का Water Pump खरीदा जाए। पहले तो आप ये समझ लीजिए कि एचपी क्या होता है। जैसे आपको Water Pump में लिखा हुआ मिल जाएगा quarter HP, half HP, one HP, इस तरह से लिखा हुआ आपको Water Pump में मिल जाएगा। तो ये एचपी होता क्या है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एचपी का मतलब होता है हॉर्स पावर, यानी कि एक घोड़े का जितना ताकत होगा उतना ही ताकत आपका एक एचपी Water Pump का होगा। ठीक इसी तरह से अगर आधा एचपी का Water Pump है तो समझ लीजिए कि आधे घोड़े का ताकत उस Water Pump में है। इसी तरह से अगर क्वार्टर एचपी का Water Pump है तो समझ लीजिए कि आधे घोड़े का जो ताकत होता है उससे भी आधा ताकत के बराबर उस Water Pump में है। अब आपको ये तो पता चल गया कि क्वार्टर एचपी क्या होता है, हाफ एचपी क्या होता है और एक एचपी क्या होता है। तो अब आपको ऐसा लगेगा कि जब, जब मुझे लेना ही है Water Pump तो क्यों ना एक एचपी का ले ले, जो पावरफुल वाला है उसे ले लेंगे तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि वो तो एक घोड़े के ताकत के बराबर है। और अगर हाफ एचपी का लेते हैं तो वो तो आधे घोड़े के बराबर है, और क्वार्टर एचपी का लेते हैं तो वो तो और आधे का आधा के बराबर के ताकत का है। तो क्यों ना वन एचपी का ही motor ले लूँ जो कि एक घोड़े का ताकत के बराबर है, ये तो सबसे अच्छा रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप का ज़रूरत एक एचपी Water Pump का नहीं है और एक एचपी का Water Pump आप ले लेते हैं तो आपको क्या परेशानी होगा वो मैं आपको बताता हूँ। परेशानी ये हो जाएगा कि आपका बिजली का जो बिल है ना वो अधिक आएगा। अब आप समझने का कोशिश कीजिएगा। देखिए एक एचपी बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट, हाफ एचपी बराबर होता है तीन सौ तिहत्तर वाट और क्वार्टर एचपी बराबर होता है एक सौ छियासी पॉइंट फाइव वाट। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि अगर आप एक एचपी का Water Pump लेंगे तो आपका बिजली बिल अधिक आएगा। अगर हाफ एचपी का Water Pump लेंगे तो एक एचपी से आधा बिजली बिल आएगा और अगर आप क्वार्टर एचपी का Water Pump लेते हैं तो हाफ एचपी Water Pump का जितना बिजली का बिल आएगा उससे भी आधा बिजली का बिल क्वार्टर एचपी के Water Pump में आएगा। अब आप इतना सब कुछ तो समझ गए हैं, तो आप कैसे चुनाव करेंगे कि क्वार्टर एचपी का Water Pump लें या हाफ एचपी का Water Pump लें या फिर एक एचपी का Water Pump लें। तो इसे आप समझिएगा, मैं जिस तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूं उस पर आप ध्यान दीजिएगा तो आप सब समझ जाइएगा। अब बात ये उठता है कि आपको जो पानी ले जाना है वो कितना ऊपर तक ले जाना है। एक मंजिल, दो मंजिल, तीन मंजिल, चार मंजिल, पाँच मंजिल, यानी कि first floor, second floor, third floor, fourth floor, fifth floor, कितने ऊंचाई तक आपको पानी को ले जाना है, ये बात उठता है। अगर आपको फर्स्ट फ्लोर तक ही पानी को ले जाना है तो देखिए नीचे में आप टैंक बनाकर रखते हैं ज़मीन पर, उसमें पानी भरकर रखते हैं। उससे अगर आप पानी खींचना चाहते हैं Water Pump से और ऊपर वाले जो फर्स्ट फ्लोर में यानी कि पहली मंजिल पर जो आप टंकी रखे हुए हैं उसमें आपको पानी ले जाना है, तो इसके लिए आपको क्वार्टर एचपी का Water Pump बेहतर रहेगा। अब सवाल ये उठता है कि अगर पाइपलाइन से पानी को फर्स्ट फ्लोर तक पहुंचाना है टंकी में, तो क्या क्वार्टर एचपी का Water Pump लेना सही रहेगा? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि देखिए मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिए यहाँ पर जो ये पानी का प्रेशर आप देख रहे हैं ना, देख लीजिए आप पानी का प्रेशर। अगर इतना प्रेशर पानी का अगर आपके घर में आता है इतना प्रेशर तक तो ठीक है, तो आपका फर्स्ट फ्लोर तक आराम से पानी चला जाएगा क्वार्टर एचपी का Water Pump से ही, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिए ये जो अभी आप पानी देख रहे हैं नल में आ रहा है, इसका प्रेशर देखिए ये कितना कम है। अगर इस तरह से कम प्रेशर आता है आपके नल में और आपको नल से भी पानी खींचना है और फर्स्ट फ्लोर तक ले जाना है, तो देखिए यहाँ पर आप क्वार्टर एचपी का अगर Water Pump लगाएंगे ना तो ये काम नहीं करेगा, ये सही से पानी नहीं पहुंचाएगा, घी तीर के पहुंचा देगा थोड़ा बहुत, धीरे धीरे बहुत समय लगेगा, लेकिन सही तरीके से पानी को नहीं पहुंचा पाएगा। तो इसके जगह में आपको क्या करना है, हाफ एचपी का Water Pump आपको लगाना है। अगर आपके घर में इस तरह का पानी का प्रेशर आता है, यानी कि बहुत कम प्रेशर आता है, पानी में कोई प्रेशर ही नहीं रहता है, बिल्कुल हल्का फुल्का पानी आता है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, हाफ एचपी का Water Pump लेना है, ठीक है। अब समझ गए बात को। अब अगर आपको सेकेंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर यानी कि सेकेंड मंजिल या थर्ड मंजिल तक आपको पानी पहुंचाना है, तो इसके लिए जो आप ज़मीन पर टैंक बना कर रखते हैं उससे अगर आप पानी सेकेंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर तक पहुंचाना चाहते हैं तो इसके लिए हाफ एचपी का Water Pump ले लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। लेकिन अगर यही काम आप नल से अगर खींचकर पानी को जो है कि सेकेंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर तक ले जाना चाहते हैं तो क्या होगा, वही बात है। अगर पानी में प्रेशर है, देखिए इस तरह का प्रेशर है जो आपने देखा, इस तरह का प्रेशर अगर रहेगा तो ये सेकेंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर दोनों तक आराम से पानी पहुंच जाएगा। लेकिन यही पानी का प्रेशर अगर कम रहेगा, देखिए इस तरह का अगर प्रेशर रहेगा पानी का, तो ये आपको सेकेंड फ्लोर तक तो आराम से पानी को पहुंचा देगा, कोई दिक्कत नहीं होगा पानी पहुंचने में। लेकिन थर्ड फ्लोर पर पानी पहुंचाने में बहुत ही दिक्कत होगा, बहुत ही मुश्किल से थर्ड फ्लोर तक पानी पहुंचेगा, टंकी को भरने में काफ़ी समय लग जाएगा। इसलिए यहाँ पर आपको एक एचपी का Water Pump लेना होगा अगर आप थर्ड फ्लोर तक पानी को पहुंचाना चाहते हैं तो। अब अगर आपको चौथी मंजिल या पांचवी मंजिल तक पानी को पहुंचाना है तो इसके लिए आपको एक एचपी का Water Pump लेना होगा। एक एचपी का Water Pump ले लेंगे तो आप पांचवी मंजिल तक पानी आराम से पहुंचा देंगे। तो इस तरह से आपको जो है कि Water Pump का चुनाव करना है कि आपको कितने एचपी का Water Pump लेना है। आप अपने हिसाब से समझ लीजिएगा कि आपके घर के लिए कौन सा Suitable हो रहा है, क्वार्टर एचपी, हाफ एचपी या एक एचपी। दोस्तों आपको मैं एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप Water Pump खरीदने जाते हैं तो आप इस बात का ख्याल रखिएगा कि कभी भी आप लोकल कंपनी वाला Water Pump नहीं खरीदिएगा। आप जब भी खरीदिएगा किसी ब्रांडेड कंपनी का ही Water Pump खरीदिएगा। देखिए अगर आप Water Pump लोकल कंपनी वाला खरीदते हैं तो लोकल कंपनी क्या करती है, वो एल्युमिनियम Winding कर देती है Water Pump में। तो देखिए एल्युमिनियम Winding वाला जो मोट Water Pump होता है वो बढ़िया नहीं होता, मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको जब भी ख़रीदना है तो ब्रांडेड कंपनी का ही ख़रीदना है, क्योंकि ब्रांडेड जो कंपनी होती है ना वो कभी भी अपने Water Pump में एल्युमिनियम Winding नहीं करती। वो जब भी Winding करती है तो वो कॉपर वायर से ही Winding करती है। इसलिए आप जब भी खरीदें ब्रांडेड कंपनी का ही Water Pump खरीदें। देखिए थोड़ा सा पैसा अधिक लगेगा आपको ब्रांडेड कंपनी में। वो कहते हैं ना कि सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार, ठीक यही बात होता है ब्रांडेड कंपनी और लोकल कंपनी में अंतर।